सो गाइस, क्या आप लोग भी जानना चाहते हैं कि आपका व्हाट्सएप अकाउंट किसी ने हैक तो नहीं कर लिया? अगर हैक कर लिया है तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे, आज की वीडियो में आपको हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है azad kushwaha। तो देखिए गाइस, यहाँ पर हमारा व्हाट्सएप ओपन है और यहाँ पर हम जानना चाहते हैं कि हमारा जो व्हाट्सएप है कोई सामने वाला व्यक्ति यूज तो नहीं कर रहा है। अगर कर रहा है तो उसको हम ठीक कैसे करेंगे। तो इसके लिए हम व्हाट्सएप को ओपन करेंगे और यहाँ पर देखिए, आप जो भी व्हाट्सएप यूज करते हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। सिंपली आप उस व्हाट्सएप को ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद आप लोग थ्री डॉट पे आइएगा, सेटिंग में आइएगा, ठीक है। देखिए सेटिंग में आने से पहले अगर आपको वहाँ पर लिंक डिवाइस का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अगर आपके सामने कोई डिवाइस एक्टिवेट आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर आ रहा है एक दो डिवाइस क्रोम आ रहा है या फिर कोई एप्लीकेशन आ रही है, तो आप सबसे पहले उसे उसके ऊपर क्लिक करके आप उसे हटा दीजिएगा, ठीक है गाइस। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो उसके साथ ये होगा कि आपके व्हाट्सएप को कोई सामने वाला व्यक्ति भी यूज कर पाएगा, मैसेज कर पाएगा और आप क्या किससे बात करते हैं वो भी देख पाएगा। तो आप इसको सबसे पहले हटा दीजिएगा। और उसके बाद आपको करना क्या है, अपने व्हाट्सएप को सिक्योर करने के लिए आपको सिंपली सेटिंग में आना है और सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का एक पेज मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप अकाउंट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको सिक्योरिटी मिलेगा। सिक्योरिटी के यहाँ पर जो है इसको आप ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो कि टू स्टेप वेरिफिकेशन के नाम से होगा, ठीक है। तो हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम एक पिन बना लेंगे जो कि आप अपने हिसाब से कोई भी पिन एक क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इस पिन को क्रिएट कर लिया है, तो आपको भी ये पिन है जो क्रिएट कर लेना है। तो हमने इस, इस पिन को क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पर हमारे पास एक सिक्योरिटी की लग गई है और इससे हमारे ये होगा कि अगर हमारे व्हाट्सएप को कोई लॉगिन करने की कोशिश करेगा और गलती से ओटीपी भी प्राप्त कर लेता है लेकिन उसको पासवर्ड नहीं पता होगा, तो वहाँ पर हमारे व्हाट्सएप को वो लॉगिन नहीं कर पाएगा। तो गाइस, मैंने आपको यहाँ पर दो पॉइंट्स बताए हैं, इनको आप कवर कीजिएगा। उसके बाद आपका व्हाट्सएप जो है पूरा सिक्योर है। और ध्यान रखिएगा, आपसे थर्ड पार्टी व्हाट्सएप इस्तेमाल ना कर रहे हो, क्योंकि थर्ड पार्टी की व्हाट्सएप की जानकारी आपके व्हाट्सएप के पास नहीं होती है।